हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं ABS Marine Service Limited IPO के बारे में। ये जो कंपनी है वो फाउंड हुई थी इन अक्टूबर 1992 में, जो मैनेज करती है offshore vessel and own five vessel as of thirty first December 2023। जो ये वेसल है इसके फाइव उसमें इंक्लूड है two modern offshore vessel for oil and gas sector and three harbour vessel for the Indian port sectors. ये जो कंपनी है वो चार डिवीज़न में डिवाइडेड है। पहली है शिप ओनरशिप, सेकंड है शिप मैनेजमेंट, थर्ड है मरीन सर्विस एंड फोर्थ है पोर्ट सर्विसेज। ये जो कंपनी है करंटली मैनेज करती है twelve vessels for the government, public company, private company and port authority. इसके साथ साथ ये जो कंपनी है वो प्रोवाइड कराती है crew management service for twenty through twenty four other vessels, जिसमें इंक्लूड है oil tanker, gas carriers, bulk carriers, passenger ship and high speed vessel. इस साथ साथ ये जो कंपनी है वो ओन करती है फ्लीट ऑफ वेसल्स जो fully chartered, manage and man है। ये जो वेसल है वो इक्विप्ड है with state of the art D P two multipurpose offshore supply vessels, anchor handling supply vessels and और भी ऐसे नाम हैं जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जिसके, जिससे ये फुल्ली इक्विप्ड है। इसके साथ साथ जो कंपनी का ऑफिस है वो है इन मुंबई एंड चेन्नई में, और इसका जो ब्रांच ऑफिस है वो है इन कोचीन में, और जो इसका सैटेलाइट ऑफिस है वो है काकीनाडा में। इसके साथ साथ थर्टी वन दिसंबर 2023 तक कंपनी के 40 से ज़्यादा इन हाउस प्रोफेशनल नेटवर्क है to support in its work. तो ये तो हमने कंपनी के बारे में जान लिया कि कंपनी क्या काम करती है, कंपनी के कितने डिवीज़न हैं, इसके जो, अ, वेसल्स वगैरह है इसके बारे में जो भी डिटेल्स थी वो हमने देख ली है। कंपनी का जो ऑफिस है वो सब जो भी मतलब कंपनी के बारे में जितना भी हमें जानना ज़रूरी था वो हमने कंपनी के बारे में ब्रीफ में देख लिया है। आगे हम इस वीडियो को चार पॉइंट में कवर करने वाले हैं। फर्स्ट में हम IPO की डेट्स एंड डिटेल्स को देखेंगे, सेकंड में हम कंपनी के फाइनेंस को देखेंगे, थर्ड में हम कंपनी के GMP को देखेंगे एंड फोर्थ में हम एनालाइज करेंगे कि क्या हमें इस IPO में इन्वेस्ट करना है या फिर नहीं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप करिए देखते रहिएगा ताकि आप इस IPO से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना करें। और अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले क्या कीजिए, आप हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं कभी आगे कोई भी अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँ या फिर इस IPO से रिलेटेड या फिर कोई नए IPO की वीडियोज़ लेकर आऊँ तो आप उन IPO से जो मेरे जो भी डिसीजन हो कभी भी किसी IPO से रिलेटेड, अ, वीडियो से, तो आप उन वीडियो को देख सके और सही से सही IPO में अप्लाई कर सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले चलते हैं IPO की डेट्स एंड डिटेल्स पर। ये जो IPO है वो ओपन होने वाला है 10 मई 2024, यानी आज ही IPO ओपन हो जाएगा। इसके साथ साथ जो IPO क्लोज होगा 15 मई 2024 को, यानी 10 मई से 15 मई के बीच में आप इन IPO में अप्लाई कर सकते हैं। अब इसकी इंटीमेशन कि आपको ये IPO अलॉट हुआ है या नहीं, इसकी इंटीमेशन मिल जाएगी आपको 16 मई 2024 तक। अगर आपको ये IPO अलॉट नहीं होता है तो इसका जो अमाउंट है वो आपको रिफंड होगा 17 मई 2024 तक। अब इसकी लिस्टिंग डेट की कब मार्केट में लिस्टेड होने वाले हैं वो है 21 मई 2024, यानी 21 मई 2024 को ये शेयर मार्केट में लिस्टेड हो जाएंगे। इसके साथ साथ जो इसका प्राइस बैंड रखा है कंपनी ने वो रखा है one forty two one forty seven rupees पर शेयर का। वन फोर्टी सेवन रुपीज़ इस IPO की कट ऑफ प्राइस होने वाली है। एक लोट में 1000 शेयर होने वाले हैं। टोटल इशू साइज है 96.29 करोड़ का और ये पूरा का पूरा क्या है, फ्रेश इशू है। इसकी जो लिस्टिंग होने वाली है वो होने वाली है एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर और ये एक एसएमई शेयर है। शेयर होल्डिंग प्री इशू है इसकी वन करोड़ एटी लैक्स की, पोस्ट इशू हो जाएगी two crore forty five lakh fifty thousand की। अगर आप रिटेल कैटेगरी से अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको मिनिमम एक लोट के लिए और आप मैक्सिमम एक लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं रिटेल कैटेगरी से, जिसका अमाउंट होगा one lakh forty seven thousand का। पर अगर आपको एच एन आई से अप्लाई करना है तो आपको मिनिमम दो लोट के लिए अप्लाई करना होगा, जिसका अमाउंट है two lakh ninety four thousand का। आप प्रमोटर्स की होल्डिंग देख लेते हैं, pre issue and post issue क्या हो जाएगी। प्री इशू है eighty six point fifty percent की, पोस्ट इशू रह जाएगी sixty three point forty two percent की। अब हम IPO का रिजर्वेशन देख लेते हैं कि कैटेगरी वाइज कितने कितने परसेंट से IPO का रिजर्वेशन रखा गया है। तो जो क्यूआईबी कैटेगरी है उसके लिए 50% का IPO का रिजर्वेशन रखा गया है, रिटेल के लिए 35% का IPO का रिजर्वेशन रखा गया है एंड एनआईआई के लिए रखा गया है 15% का IPO का रिजर्वेशन। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल टर्म्स की। हमारे पास दो साल का डाटा है, थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बाईस, थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार तेईस का एंड थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार चौबीस तक का भी हमारे पास डाटा है, यानी कि हमारे पास टोटल कितने साल का डाटा है, तीन साल का डाटा है। और ये जो अमाउंट है वो हमें कितने में शो हो रहे हैं, इन लेक्स में शो हो रहे हैं। और हमारे पास है assets, revenue, profit after tax, net worth, reserve and surplus and total borrowing. तो, तो थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बाईस को जो एसेट्स थी वो थी sixteen thousand six hundred sixty three point twenty eight lakhs की। थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार तेईस को हो गई seventeen thousand five hundred fifty two point five zero lakhs की एंड थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार चौबीस को हो गई eighteen thousand four eighty point ninety nine lakhs की। तो जो एसेट्स है वो क्या लगातार तीन साल तक इंक्रीज है, तो ये हमारे लिए क्या है, प्लस पॉइंट है। रेवेन्यू हमारे पास थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बाईस को था eight thousand two hundred eighty three point ninety eight lakhs का। थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार तेईस को हो गया eleven thousand three hundred eighty point seventy eight lakhs का एंड थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार चौबीस को हो गया thirteen thousand eight hundred one point eighty nine lakhs का। तो जो रेवेन्यू है वो भी हमें क्या दिख रहा है, लगातार इंक्रीज में दिख रहा है, तो ये भी हमारे लिए एक प्लस पॉइंट है। हमारे पास profit after tax thirty first March दो हज़ार बाईस को था eight hundred nine point forty three lakhs का, थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बाईस में हो गया, तेईस में हो गया nine fifty two point seventy four lakhs का एंड थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार चौबीस को हो गया two thousand three hundred fifty five point forty one lakhs का। तो जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो भी हमें क्या दिख रहा है, लगातार इंक्रीज में दिख रहा है, तो ये भी हमारे लिए क्या है, प्लस पॉइंट चल रहा है। तो नेटवर्थ हमारे पास थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बाईस को थी eight thousand three hundred 70.01 लैक्स की। थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 को हो गई nine thousand three hundred fifty two point forty two lakhs की। थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 को हो गई eleven thousand seven hundred seventeen point thirty nine lakhs की। तो जो नेट वर्थ है वो भी लगातार इंक्रीज है, तो ये भी हमारे लिए क्या है, प्लस पॉइंट है। रिजर्व एंड सरप्लस हमारे पास थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को था eight thousand three hundred sixty nine point zero one lakhs का। थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 को हो गया nine thousand three hundred fifty one point forty two lakhs का एंड थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 को है nine thousand nine hundred seventeen point thirty nine lakhs का। तो जो रिजर्व एंड सरप्लस है वो भी क्या है, लगातार इंक्रीज में दिख रहा है, तो ये भी हमारे लिए क्या है, प्लस पॉइंट है। टोटल बोरिंग्स हमारे पास थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार तेईस बाईस को है six thousand one hundred eleven fourteen point seventy seven lakhs की। थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार तेईस को है four thousand eight hundred sixty six point twenty nine lakhs की। थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार चौबीस को है four thousand five hundred sixty seven point ninety six lakhs की। अगर बोरिंग्स बढ़ती है तो वो हमारे लिए क्या होता है, नेगेटिव पॉइंट होता है, पर अगर कम होती है तो हमारे लिए क्या होता है, पॉजिटिव पॉइंट होता है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो जो बोरिंग्स है वो लगातार हर साल डिक्रीज हुई है, तो ये हमारे लिए क्या है, एक प्लस पॉइंट है। इसके साथ साथ हम अब ये बात कर लेते हैं कि जो रेवेन्यू है इन टर्म्स और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज कितने परसेंट से डिक्रीज हुआ है या फिर इंक्रीज हुआ है इन 2024 कंपैरिजन टू 2023 23, तो वो भी देख लेते हैं। तो जो रेवेन्यू है वो इंक्रीज हुआ है 21.27% से इन 2023 24 कंपैरिजन टू 2023, और जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो इंक्रीज हुआ है 147.222% से इन 2024 कंपैरिजन टू 2023 के। बात करते हैं इस कंपनी के की परफॉर्मेंस इंडिकेटर की। हमारे पास इसकी कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है 360.88 करोड़ की, और जो केपीआई हमें दे रखे हैं एज ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 दे रखे हैं, जिसमें है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 18.67% का, रिटर्न ऑन नेट वर्थ है 20.10% का, पीबीवी है इसका 2.26, डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है 0.39 का, ईपीएस है प्री आईपीओ 13.09, पोस्ट आईपीओ हो जाएगा 9.59 का, पी, पीई है इसका प्री आईपीओ 11.23, पोस्ट आईपीओ हो जाएगा 15.32 का। तो जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, return on equity, return on capital employed, return on net worth अगर 15 से 20 या फिर उससे ज़्यादा है तो ही हमारे लिए क्या है, प्लस पॉइंट है, अदरवाइज वो हमारे लिए नेगेटिव पॉइंट होता है। तो यहाँ पे जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो कैपिटल एम्प्लॉयड है वो क्या है, 18.67% यानी 15 से ज़्यादा, तो ये हमारे लिए क्या है, प्लस पॉइंट है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ भी हमारे पास 15 से ज़्यादा है, तो ये भी हमारे लिए क्या है, प्लस पॉइंट है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो हमारे लिए प्लस पॉइंट तब होता है जब वो हमारे लिए एक से कम होता है। अगर एक से ज़्यादा है तो वो हमारे लिए क्या होगा, नेगेटिव पॉइंट होगा, और अगर एक से कम है तो वो हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट होगा। तो यहाँ पे जो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है वो है 0.39, यानी कि ये हमारे लिए क्या है, प्लस पॉइंट है।
चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के GMP की। 6 मई 2024 को जो इसका GMP था इन टर्म्स ऑफ रुपीज़ वो था थर्टीन रुपीज़ का, जो था इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज 8.84% का। 7 मई 2024 को जो इसका GMP है हो गया वो हो गया फोर्टी रुपीज़ का इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज 27.21% का। 8 मई 2024 को जो इसका GMP है वो हो गया सिक्सटी रुपीज़ का इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज 40.82% का। 9 मई 2024 को जो इसका GMP है वो हो गया नाइन्टी टू रुपीज़ का इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज 62.59% का। 10 मई 2024 जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस समय जो इसका करंट GMP चल रहा है वो चल रहा है नाइन्टी टू रुपीज़ का सेम जो है 62.59% का। अगर हम देखें तो जो GMP है वो लगातार इंक्रीज में दिख रहा है, ऐसा नहीं हो रहा है कि कभी इंक्रीज और कभी डिक्रीज हो रहा है, लगातार इंक्रीज में ही हमें दिख रहा है। तो अगर हम एक प्रॉफिट का अजम्पशन ले कि जो भी इसका फिलहाल GMP चल रहा है और जो इसकी अभी एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइसिंग है उस बेसिस पे हमें कितने तक का प्रॉफिट होने के चांसेस होंगे तो वो भी हम देख लेते हैं एक बार। तो इसका जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो है one lakh forty seven thousand का और जो GMP है वो है 62.59% का। तो अगर हम देखें तो हमें लगभग 92,000 के प्रॉफिट होने के चांसेस होंगे अगर ये इसी GMP पर और इसी एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइसिंग पर मार्केट में लिस्टेड होता है। पर जो GMP है वो क्या होता है, डे टू डे इंक्रीज और डिक्रीज होता रहता है। तो हम ये नहीं कह सकते कि हमें इतना ही प्रॉफिट होगा, ये एक अजम्पशन है अगर इसी प्राइस पर मार्केट में लिस्टेड होता है तो। पर जब तक ये IPO क्लोज होगा और लिस्टेड होगा तो हो सकता है कि इसका जो GMP है वो काफ़ी इंक्रीज हो जाए या फिर काफ़ी डिक्रीज हो जाए। तो उस बेसिस पे अगर हम देखें तो जैसे कि IPO क्या होगा, 15 मई को क्लोज होने वाला है, तो हम क्या करेंगे, 14 मई को एक अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम अपडेटेड GMP की एंड सब्सक्रिप्शन स्टेटस की, क्योंकि सब्सक्रिप्शन स्टेटस का भी डायरेक्ट असर GMP पर पड़ता है, तो इस दोनों के बारे में हम बात करेंगे। और अगर हम जो आज डिसीजन लेते हैं अप्लाई करने का या फिर नहीं करने का, अगर उस डिसीजन को जो कंटिन्यू करना होगा या फिर चेंज करना होगा उसके बारे में भी हम जब 14 मई को एक वीडियो लेकर आएंगे अपडेटेड, उसमें डिस्कस करेंगे। तो उस वीडियो को देखने के लिए क्या कीजिए, आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं कोई अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँ या फिर मेरा कभी कोई डिसीजन चेंज हो उससे रिलेटेड मैं कभी कोई वीडियो लेकर आऊँ तो आप उन वीडियो से अपडेटेड रह सके और सही से सही IPO में अप्लाई करने के लिए आपको हेल्प मिल सके। चलिए अब हम फाइनली एनालाइज कर लेते हैं कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए नहीं। हमने इस कंपनी के फाइनेंस देखे, फाइनेंस तीनों साल के काफ़ी अच्छे थे, तीनों साल में सब सारे पॉइंट जो थे वो पॉजिटिव में आ रहे थे। फिर हमने जो इसके केपीआई फैक्टर देखे, केपीआई फैक्टर में भी जो थे वो सारे पॉइंट पॉजिटिव में थे, के डेप्ट टू इक्विटी रेशियो भी एक से कम था। इसके साथ साथ जो return on equity, return on capital employed और रिटर्न ऑन नेटवर्थ था वो भी पंद्रह से एक ज़्यादा कम ज़्यादा था, तो वो भी हमारे लिए क्या थे, प्लस पॉइंट थे। अभी फिलहाल जो इसका GMP के चल रहा है sixty two point five nine percent चल रहा है। एक जो SME IPO होते हैं वो क्या होते हैं, हायर रिस्क वाले IPO होते हैं। तो वो लोग जो बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, जीरो परसेंट रिस्क लेना चाहते हैं, तो उनको तो मैं तभी एडवाइस करती हूँ किसी भी IPO में अप्लाई करने का जब IPO क्लोज होने वाला तो तब ही अप्लाई करें जब उसका GMP हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा हो। पर अगर आप थोड़ा बहुत रिस्क लेने के लिए तैयार हैं, आप ट्वेंटी से थर्टी परसेंट रिस्क लेने के लिए तैयार हैं और जब IPO क्लोज हो रहा हो या फिर जब लिस्टेड होने वाला हो उस बेसिस पे अगर मार्केट कंडीशन सही चल रही हो और उसके जो सारे फाइनेंशियल फैक्टर है वो सब कुछ सही हो, तो उसमें आप अगर सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा का GMP हो तो आप अप्लाई करने का सोच सकते हो। पर उसमें फिर भी रिस्क फैक्टर तो रहेगा ही सही ट्वेंटी से थर्टी परसेंट का, ये ट्वेंटी से थर्टी परसेंट डिपेंड करेगा कि जब IPO लिस्टेड हो रहा है उस समय मार्केट कंडीशन क्या चल रही है। अगर मार्केट कंडीशन डाउन चल रही होगी तो GMP के डाउन जाने के चांसेस भी होंगे। अगर मार्केट कंडीशन सही होगी तो आपके जो ये IPO है वो प्रॉफिट पर मतलब जी अच्छे GMP पे लिस्टेड होने के चांसेस होंगे। तो वो जो ट्वेंटी से थर्टी परसेंट है ये सिर्फ रिस्क फैक्टर है, डिपेंड ऑन मार्केट कंडीशन उस समय की IPO लिस्टेड हो रहा है उस समय मार्केट कंडीशन क्या चल रही है। तो अभी जो इस फिलहाल इस IPO का GMP है वो क्या है, sixty two point five nine percent, sixty से ज़्यादा है या हंड्रेड से कम है। तो उसमें जो रिस्क फैक्टर्स है वो ट्वेंटी से थर्टी परसेंट है। और ये जो IPO है वो अभी क्लोज नहीं हो रहा है, अभी इस IPO को क्लोज होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम है। तो इस बेसिस पे मैं अभी अपना डिसीजन बना चुकी हूँ कि अभी फ़िलहाल जो इसका GMP अगर हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा होता तो हम आज ही अप्लाई कर देते, पर अभी जो इसका GMP वो हंड्रेड परसेंट से कम है, सिक्सटी से ज़्यादा है पर हंड्रेड परसेंट से कम है। और अभी इस IPO को क्लोज होने में काफ़ी टाइम है। तो अभी फिलहाल के लिए मैं इस IPO को होल्ड करके रखूँगी। काफ़ी अच्छा IPO हो सकता है, हो सकता है कि जब तक कि IPO क्लोज हो इसका जो GMP है वो हंड्रेड परसेंट से ओवर चला जाए। तो उस बेसिस पे हम क्या करेंगे, अभी फिलहाल इस IPO में अप्लाई ना करके इसको होल्ड करके रखेंगे, इसको एक अपने चॉइस में रखेंगे। जब ये IPO क्लोज होने वाला होगा, जैसा कि पंद्रह मई को ये IPO क्लोज होने वाला है, तो हम क्या करेंगे चौदह मई को एक अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम GMP की, सब्सक्रिप्शन स्टेटस की एंड जो हमारा फाइनल डिसीजन होगा उसके बारे में बात करेंगे कि क्या हम इसमें फाइनली अप्लाई कर रहे हैं या नहीं। इन सब चीज़ों को मार्केट कंडीशन को देखते हुए हम हमारा डिसीजन फाइनली ले लेंगे चौदह मई की जो अपडेटेड वीडियो आएगी इस IPO से रिलेटेड। तो उस वीडियो को देखने के लिए क्या कीजिए, सबसे पहले आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं कोई इसी तरह की अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँ और आगे कभी भी अगर मेरा कोई डिसीजन चेंज होता है किसी भी IPO से रिलेटेड, अगर मार्केट कंडीशन डाउन जाती है और मेरा डिसीजन चेंज करने की ज़रूरत आती है तो आप उन वीडियो से अपडेटेड रह सके और सही से सही IPO में अप्लाई कर सके। तो मैंने आपको मेरा फाइनल डिसीजन बता दिया है। अभी फ़िलहाल इस IPO को क्लोज होने में पाँच दिन का टाइम है, तो अभी अब हो सकता है कि पाँच दिन में इसका IPO का GMP काफ़ी इंक्रीज़ हो जाए या फिर डिक्रीज़ हो जाए। तो उस बेसिस पर हम चौदह मई का जब अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे उसमें डिस्कस करेंगे। अभी फ़िलहाल मैं इस IPO में अप्लाई नहीं कर रही हूँ। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं अभी, पर अभी फ़िलहाल के लिए मुझे नहीं लगता कि अप्लाई करना ज़रूरी है। तो हम जब चौदह मई को अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे उसमें हम फाइनल डिसीजन लेंगे कि क्या हम इस IPO में अप्लाई कर रहे हैं या फिर नहीं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। And thank you so much for watching my video.